JK News Today देखने वाले सभी दर्शकों का बहुत बहुत स्वागत है। आपको बताएं कि Amarnath यात्रा की केव के पास जो है अब मशीनरीज पहुंच चुकी हैं और रोड्स का और tunnels का काम जो है वो जोरों शोरों से इस समय चल रहा है। वहीं पर बात करें नितिन गडकरी, जो कि Minister of Road Transport and Highways of India हैं, उन्होंने एक प्रेस वार्ता में साफ तौर पर यह कहा।
Amarnath मार्ग के बारे में एक इंपॉर्टेंट बात केवल कहूंगा कि हमारे मनोज जी ने हमारे पास मांग की थी कि Amarnath तीर्थयात्रियों के लिए मार्ग निर्माण का प्रस्ताव, उसको आज मुझे खुशी हो रही है कि हमने स्वीकृति दी है और 5,300 करोड़ की लागत से 110 किलोमीटर 4 लेन 2 लेन प्योर शोल्डर के मार्ग निर्माण की मैं आज घोषणा करता हूं। खानाबल से चंदनवाड़ी तक 1800 करोड़ की लागत से 73 किलोमीटर 4 लेन मार्ग डीपीआर 2023 तक बन जाएगा। फिर चंदनवाड़ी से पंचतरणी होकर बालटाल तक 3,500 करोड़ की लागत से 37 किलोमीटर 2 लेन प्योर डीपीआर अक्टूबर 2023 तक बन जाएगा। और इस मार्ग से शेषनाग पंचतरणी के बीच 10.8 किलोमीटर के टनल हम बना रहे हैं, जिसके यात्रियों को विशेष रूप से जो हमारे यहाँ काफी संकट आती है वो नहीं रहेंगे। पंचतरणी से Amarnath जी पवित्र गुफा तक 5 किलोमीटर 5.5 मीटर चौड़ा पक्का पैदल पथ बनाया जाएगा, जिसमें मार्ग के दोनों तरफ सुरक्षा के लिए बैरिकेड बनाए जाएंगे। Amarnath पवित्र गुफा की यात्रा का समय में उससे कमी आएगी। Amarnath की पवित्र गुफा की यात्रा 3 दिन का समय लगता है। इस मार्ग के निर्माण से श्रद्धालुओं के वाहन से श्रीनगर से Amarnath गुफा की यात्रा केवल 7 से 8 घंटे में होगी।
उन्होंने एक प्रेस वार्ता में ये कहा था, लेकिन अब खुशखबरी की बात यह है कि वहां पर tunnels और रोड जो है वो बनना शुरू हो चुके हैं। Amarnath यात्रा करने जितने भी श्रद्धालु पहुंचते हैं, हर साल अलग-अलग स्टेट से श्रद्धालु जो है वो Jammu Kashmir पहुंचते हैं Amarnath यात्रा बाबा बर्फानी के दर्शन करने के लिए। अब उन श्रद्धालुओं को जो है कहीं ना कहीं सहूलियत मिलेगी, क्योंकि रोड्स और tunnels जो हैं Amarnath यात्रा के रोड पर जो है वहां पर बन रहे हैं और कहीं ना कहीं लोगों का टाइम जो है वो भी सेव होगा, क्योंकि लोगों को यही जल्दी होती है कि जल्द से जल्द बाबा बर्फानी के दर्शन करें हम लोग। तो अब लोगों का इंतजार जो है वो खत्म हुआ और आशा करेंगे 2024 तक जो है ये रोड पूरा बनकर सामने आए और जो 2024 में श्रद्धालु बाबा बर्फानी के दर्शन करने के लिए आएंगे अलग-अलग स्टेट से Jammu Kashmir में, वो इन रोड्स का और इन tunnels का जो है वो आनंद ले पाए। ये खबर आपके तक पहुंचाना बहुत जरूरी था, तो आप लोग इस खबर को ज्यादा से ज्यादा शेयर करिएगा और अपनी राय इस खबर को लेकर कमेंट बॉक्स में जरूर दीजिएगा। और अगली तमाम खबरों के लिए जुड़ रहेगा JK News Today के साथ। वीडियो जर्नलिस्ट काकाराम के साथ समीक्षा वर्मा, JK News Today के लिए।